गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है अप्रैल 11, 2022 और हम लोग करने वाले हैं The Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स लेके आया हूँ। एक बार देख लेते हैं ब्रीफली कौन कौन से टॉपिक रहेंगे आज। तो फ्रंट पेज पे जो न्यूज़ रहेंगी थोड़ा सा वो देखेंगे। वैसे आज फ्रंट पेज पे न्यूज़ कुछ खास है नहीं। उसके बाद देखेंगे डेथ Convicted, जो जिन लोगों को Death sentence मिल गया है, एक्चुअली किसी पर्टिकुलर केस के बारे में बात चल रही है कि यहाँ पे जो जज हैं वो क्या कंसिडर करते हैं किसी को भी Death sentence सुनाने से पहले, और एक्चुअली में क्या क्या कंसिडर किया जाना चाहिए उसके बारे में ये है। थोड़ा सा कानूनी भाषा रहेगी, लेकिन ज़्यादा डिटेल में जाने की हमको ज़रूरत है नहीं। Bengaluru को एक नया स्टेटस मिला है, वर्ल्ड स्टेटस मिला है, और आज के बाद Bengaluru दुनिया की गिनी चुनी सिटीज़ में गिना जाएगा। आपको लग रहा होगा ये टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहा हूँ, लेकिन ये टेक्नोलॉजी से दूर दूर से इसका कोई लेना देना नहीं है। ये बिल्कुल एक नई कैटेगरी है। कौन सी कैटेगरी है उसके लिए आपको आर्टिकल देखना पड़ेगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। BSF jurisdiction के बारे में आज फिर से हम लोग न्यूज़ करने वाले हैं। पहले भी हम लोग कर चुके हैं, जब BSF के ज्यूरिसडिक्शन को बढ़ाया गया था पंजाब के अंदर, बहुत सारी कंट्रोवर्सी हुई थी, तो उसके रिगार्डिंग थोड़ी सी न्यूज़ हम लोग दोबारा से करेंगे। नागालैंड इशू रिपीटेड इशू है, थोड़ा सा बताऊंगा, वैसे आप सबको पता है नागालैंड इशू के बारे में। 2+2 मीटिंग यूएसए के साथ होने वाली है, इसको थोड़ा सा देखेंगे। Coastal Erosion in Bengal, ये हमारे लिए बिल्कुल ब्रांड न्यू टॉपिक है, जियोग्राफी से इसको हम लोग कवर करने वाले हैं, इसके बारे में थोड़ा देखेंगे। India's Learning Poverty, इसका मतलब हम लोग इसको ये भी कह सकते हैं impact of pandemic, impact of pandemic on India's education. ठीक है, अगर यहाँ से आपका मेंस में क्वेश्चन आता है तो डेफिनेटली वो भी आप आंसर लिख सकते हो। इससे पहले हम लोग कर चुके हैं। देखिए आपके लिए अलग से मैं बता दूं कि आपको क्या क्या पढ़ना है पेंडेमिक के बारे में, जो मेंस के पर्सपेक्टिव से सवाल पूछे जा सकते हैं। इफेक्ट ऑफ पेंडेमिक एक बहुत ही ब्रॉड टॉपिक है। Effect of pandemic on women, on children, children in general and students in particular. Impact of pandemic on immigrants और माइग्रेंट्स कह सकते हो, on migrants. Impact of pandemic on international trade, right. Impact of pandemic on old people, impact of pandemic on over overall health sector, impact of pandemic on domestic workers, impact of pandemic on all sectors. जो भी आपके दिमाग में आता है आप सबको वो पढ़ना है इम्पैक्ट ऑफ पेंडेमिक, क्योंकि एग्जाम में वो कहीं से भी सवाल आपसे डेफिनेटली पूछ सकता है। खासकर women, old people, education sector, social sector, ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं मेंस के पर्सपेक्टिव से। ठीक है, Care Economy के बारे में बात करेंगे, ये आज का editorial सेक्शन है एक्चुअली।
ये भी हम लोगों ने पहले नहीं किया और यहाँ से हम लोग मेंस का एक आंसर भी आपको देंगे लिखने के लिए, वो भी आप लिख सकते हो। Care Economy क्या होती है, इसे क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं इंडिया में, क्या क्या सोल्यूशन हम लोग निकाल सकते हैं, एक बिल्कुल नया टॉपिक है तो इसको हम लोग थोड़ा सा देख लेंगे। चलिए दोस्तों एक बार देख लेते हैं आज के फ्रंट पेज पे क्या क्या न्यूज़ है। भला फ्रंट पेज पे जो पहली न्यूज़ है पाकिस्तान से, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। The Hindu वाले पागल हो गए हैं, पिछले बीस दिन से लगातार पाकिस्तान की न्यूज़ फ्रंट पेज पे दे रहे हैं। ऐसा लगता है कि इंडिया की जैसे कोई मेन न्यूज़ खत्म हो गई है, पता नहीं क्या दिक्कत है इनको। आ, तो ये तो थोड़ा सा आपको नेगलेक्ट ही कर देना है। Price mix up March third dose roll out, तीसरी डोज दी जाने वाली है जिसे दुनिया भर में बूस्टर डोज कहते हैं, हम लोग उसको प्रिकॉशनरी डोज कहते हैं, कोई बात नहीं। लेकिन उसके प्राइस को लेकर थोड़ी सी दिक्कत है, क्लैरिटी नहीं है कितना प्राइस उसका रखा जाएगा। दो सौ पच्चीस रुपये वैसे सरकार ने बोला है रखने के लिए कोविशील्ड और कोवी वैक्सीन का, अगर आप प्राइवेट से जाके लेते हो, वैसे आपको ये ज़्यादातर प्राइवेट में ही मिलेगा। उसके अलावा कुछ जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स वगैरह हैं वो अपने एक सौ पचास रुपये सर्विस फीस भी ले रहे हैं, तो कुल मिला के ये साढ़े तीन सौ के लगभग का आपको पड़ेगा। आ, उसके बाद साढ़े तीन सौ पौने चार सौ के लगभग पड़ेगा। तो लेकिन अभी इसके बारे में प्रॉपर क्लैरिटी नहीं है, तो कई सारे हॉस्पिटल्स अभी आ, उन्होंने डिलीवर करना शुरू नहीं किया। लेकिन प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये है कि जो हॉस्पिटल दे रहे हैं वैक्सीन बूस्टर डोज, वहाँ पे भी लोग लेने नहीं जा रहे हैं। एक हॉस्पिटल के इन्होंने एग्जांपल दिया है, हार्डली दस लोग वहाँ पे डोज लेने के लिए आए। तो जल्दी से जल्दी आप भी डोज लीजिए, मैं भी अपने आप को रजिस्टर करवा रहा हूँ बूस्टर डोज के लिए, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि जून जुलाई तक शायद नेक्स्ट वेव भी आ सकती है इंडिया में, क्योंकि थोड़े बहुत केरला वगैरह में केसेस पड़ने बढ़ने शुरू हो गए हैं। और प्राइम मिनिस्टर जी ने भी दो दिन पहले बोला था कि पेंडेमिक अभी गया नहीं है, नए नए रूप में सामने आ रहा है, राइट। और रिकॉम्बिनेशन भी हो रहा है, कुछ नया वेरिएंट भी आ सकता है, तो अपने आप को मजबूत रखने की ज़रूरत है, क्योंकि पिछली डोज जो हम लोगों ने ली थी धीरे धीरे उसकी अभी जो एंटीबॉडीज़ बनाने की जो कैपेसिटी होती है वो कम हो रही है, right. Nineteen more person from the Sri Lanka से दोबारा से तमिलनाडु में आए हैं। You know very well कि श्रीलंका की हालत बहुत ख़राब है, तो वहाँ से कई सारी फैमिलीज़ वो मजबूरी में तमिलनाडु में आ रही हैं। तो उसके बारे में आर्टिकल है, कुछ पढ़ना है तो आप डेफिनेटली इसको पढ़ सकते हो। यहाँ पे एक चीज़ मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी थी, तो मैं दो तीन दिन से सोच रहा था, मैंने इसके बारे में ट्वीट भी किया था, बहुत सारे लोगों ने रिस्पॉन्ड किया कि the risky they take to deliver your grocery in ten minute. आजकल आजकल हालत ऐसी हो गई है कि जैसे ही आप ऑनलाइन ऑर्डर करो, अरे कंपटीशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है ना, कस्टमर्स को अट्रैक्ट करें तो करें कैसे, राइट। तो आपको कुछ यूनिक करना पड़ेगा ना, तो उस यूनिक करने के चक्कर में बहुत सारी कंपनी ऐसी हैं जो पहले तो तीस मिनट में पिज़्ज़ा आता था, फिर बोले नहीं तीस मिनट बहुत ज़्यादा है, बीस मिनट में पिज़्ज़ा आएगा। तो ग्रोसरी के बारे में भी ऐसा ही हो गया। तो कुछ कंपनी है जैसे जेप्टो है, आजकल आप बहुत सारी ऐड देखते हो देखते होंगे आईपीएल में जेप्टो को लेके, ब्लिंकिट है, आ, ये भी एक डिलीवरी कंपनी है ब्लिंकिट, ये दस मिनट में डिलीवरी देती है भैया।
दस मिनट में डिलीवरी देती हैं। तो दस मिनट में डिलीवरी आएगा कैसे? एज लॉन्ग एज वो जिस दुकान से सामान आ रहा है वो आपके घर के अगर आसपास हो सौ दो सौ मीटर पे, तब तो ठीक है दस मिनट में डिलीवरी आ जाएगा। लेकिन दस मिनट में डिलीवरी ये लोग करते कैसे हैं, ये मेरी थोड़ी समझ से बाहर है। लेकिन एक चीज़ तो आम आदमी कोई भी समझ सकता है कि इसके लिए जो ड्राइवर्स होते हैं, जो डिलीवरी बॉय होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा फास्ट ड्राइविंग करना पड़ता है। मान लो वहाँ से वो आधा किलोमीटर दूर है, एक किलोमीटर दूर है, वहाँ से उसको ग्रोसरी लेके दस मिनट आपके घर में पहुँचना है, तो उसको तो रैश ड्राइविंग करनी पड़ेगी ना यार। वो नॉर्मल ड्राइविंग के साथ कैसे आएगा? हमारे यहाँ पे ट्रैफिक का जो हाल आपको पता ही है, है ना, कुछ भी होता रहता है। तो रैश ड्राइविंग के चक्कर में बहुत सारे डिलीवरी जो बॉयज़ हैं वो एक्सीडेंट भी उनका हो रहा है, इंजरीज हो रही हैं। और मैं ये नहीं खुद नहीं बोल रहा हूँ, ये खुद वो लोग बोल रहे हैं। उन्होंने अपना नाम छिपाने के चक्कर में बताया नहीं, बताया नहीं, लेकिन उन्होंने कहा है कि उनके कई बार एक्सीडेंट हो चुके हैं। अभी तक थैंकफुली कोई मेजर एक्सीडेंट नहीं हुआ, लेकिन डेफिनेटली जब रैश ड्राइविंग करेंगे तो होगा। यहाँ पे एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसने कहा कि देखो मैं, ये किसी का नाम इन्होंने लिया नहीं है, देखिए नाम उनको इन्होंने स्टार डाल दिया। उन्होंने कहा कि मैं किसी रेड लाइट पे भी नहीं रोकता हूँ। भैया रेड लाइट पे ही रोकूंगा, दस मिनट तो वैसे ही चली जाएगी। अब मान लो उसको एक किलोमीटर दूर से आना है, वो दिल्ली में डिलीवरी कर रहा है और तीन तीन मिनट की मान लो रेड लाइट है, और अगर तीन रेड लाइट भी वो पार करेगा तो वहीं पे खड़ा रहेगा बेचारा, दस मिनट तो उसका रेड लाइट भी चला जाएगा। फिर आज उसको आपके घर पे भी आना है। और माशाल्लाह इंडिया में एड्रेस ढूंढना बड़ा एक बहुत बड़ा जंग होती है, खेल आसानी से नहीं आप एड्रेस नहीं ढूंढ सकते हो। आप एड्रेस पूछते पछाते दो लोगों से चार लोगों से आओगे, गूगल मैप भी यहाँ पे बहुत अच्छे से काम नहीं करता है। फिर वो आपकी बिल्डिंग में चढ़ेंगे तीसरे चौथे फ्लोर पे, फिर जाके कहीं वो आपका घर उसको मिलने वाला है। तो ये आधे घंटे दस मिनट की डिलीवरी जो है वो दो घंटे की हो जाती है। तो उसने कहा कि मैं रेड लाइट पे भी नहीं रोकता हूँ। एक तो बड़ी बात ये। दूसरी बात इन्होंने कहा कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इलेक्ट्रिक रिक्शा यूज़ करते हैं, नॉर्मल बाइक यूज़ नहीं करते हैं। तो जो ट्रैफिक पुलिस वाले होते हैं वो इलेक्ट्रिक रिक्शा को रोकते नहीं है, उसका चालान वगैरह नहीं कटता है। तो इस तरह की रिस्क रिस्क इनको लेने पड़ते हैं। तो उसके बारे में ये पूरा आर्टिकल दिया हुआ है, थोड़ा सा आप देख सकते हो। तो लॉन्ग टर्म अगर आप पॉलिसी की बात करो तो मुझे लगता नहीं इंडिया में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होने वाला है ये। और वैसे भी जिस तरह के एक्सीडेंट वगैरह के केसेस बढ़ेंगे तो सरकार डेफिनेटली इसको रेगुलेट करेगी। हालांकि कुछ कंपनीज कहती हैं कि हम लोग दस मिनट में देंगे, लेकिन वो अभी गारंटी नहीं देती हैं। दस मिनट के बजाय बीस मिनट भी हो सकता है, लेकिन फिर भी जो डिलीवरी बॉयज़ होते हैं इनके ऊपर तो प्रेशर होता ही है, क्योंकि जितना जल्दी ये डिलीवरी करते हैं इनको इंसेंटिव मिलता है और इनकी सैलरी इंक्रीज़ होती है। और डेफिनेटली पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं तो अपना थोड़ा सैलरी बढ़ाने के चक्कर में दो चार हज़ार रुपये महीने का, तो इस तरह के इनको करना पड़ता है मजबूरी में। कई बार वो उल्टी डायरेक्शन से आ रहे होते हैं, है ना, क्योंकि अगर आप सही डायरेक्शन से आओगे तो आपको दो किलोमीटर घूम के आना पड़ता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, तो थोड़ा सा आप ये भी इंटरेस्टिंग है, थोड़ा मुझे लगा देखने में। ये वाला आर्टिकल आप खुद से पढ़ सकते हो, पहले हम इसको कर चुके हैं। आरबीआई ने जो पॉलिसी में अपनी चेंज किया है, पहले आरबीआई ग्रोथ के ऊपर फोकस कर रहा था, अभी आरबीआई ने कहा है कि नहीं मैं तो इन्फ्लेशन के ऊपर फोकस करूंगा। कल शायद हम लोगों ने आर्टिकल ये किया था, तो इसको आप थोड़ा देख लेना, ठीक है। और।
बाकी तो ये कुछ खास है नहीं यहाँ पे, ठीक है। आज का एक्सप्लेनर सेक्शन बिल्कुल बकवास आया है, एक्सप्लेनर सेक्शन में आज कुछ खास है नहीं, तो ये तो हाँ, ये हम लोग देख सकते हैं। Supreme Court underscores need for the holistic picture of the convict facing death penalty. देखिए ये जो है मध्य प्रदेश का केस है। मध्य प्रदेश के केस में एक आदमी ने एक छोटे बच्चे का रेप किया अनफॉर्चुनेटली, और हाई उसके जो सेशन कोर्ट है उसने उसको फांसी की सज़ा सुनाई। ये 2018 का केस है बेसिकली, तो उसके बारे में ही ये पूरा केस है। पहली बात तो यहाँ पे कि उस चाइल्ड की डेथ नहीं हुई थी, क्योंकि जो डेथ पेनल्टी पेनल्टी दी जाती है वो रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में दी जाती है। तो पहला तो ये आर्गूमेंट दिया गया कि ये rare rarest of rare case है नहीं। दूसरी बात, मान लो ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस है भी, मान लो आपने उसको फांसी की सज़ा सुना दिया, लेकिन फांसी की सज़ा किसी को भी जब जब जज सुनाते हैं तो क्या क्या कंसिडर करते हैं। अभी तक हमारे देश में जब डेथ पेनल्टी सुनाई जाती है तो कुछ कुछ चीज़ें कंसिडर की जाती हैं, जैसे आपका फैमिली, ठीक है, सबसे ज़्यादा फोकस फैमिली के ऊपर होता है, और दूसरा फोकस होता है आपकी ऑक्यूपेशन के ऊपर कि आपका ऑक्यूपेशन क्या है। लेकिन इनका कहना है कि अगर कोई आदमी मर्डर करता है, रेप करता है या कोई और क्राइम करता है, हमें उसकी बहुत दूसरी डायमेंशन को भी कंसिडर करने की ज़रूरत है, जैसे उसका चाइल्डहुड, क्या उसके चाइल्डहुड में कोई ट्रोमा हुआ था, क्या उसके चाइल्डहुड में उसके साथ सेक्सुअल अब्यूज़ हुआ था, क्या उसके चाइल्डहुड में उसके साथ फैमिली में उसका फिजिकल वायलेंस हुआ था उसके साथ, क्या ये चीज़ें हमें कंसिडर नहीं करनी चाहिए? ऐसे इसके अंदर आर्गुमेंट दिया गया है, क्योंकि ये चीज़ें आपकी ज़िंदगी भर के बिहेवियर को इम्पैक्ट करती हैं, राइट। ये चीज़ें। उसके अलावा उसका सोशल बैकग्राउंड कैसा है, वो किस सोसाइटी में रहता है, उसकी सोसाइटी में किस तरह के लोग रहते हैं, क्या वहाँ पे क्राइम रेट ज़्यादा हैं कम हैं, क्या ये चीज़ें कंसिडर नहीं की जानी चाहिए? डेफिनेटली की जानी चाहिए। उसकी मेंटल हेल्थ कैसी है, ये चीज़ भी कंसिडर की जानी चाहिए। उसकी पूरी फैमिली का मेंटल हेल्थ का रिकॉर्ड कैसा है, ये सब चीज़ें कंसिडर की जानी चाहिए, तब जाके आप किसी आदमी को फांसी दे सकते हो। कि यहाँ पे इनका कहना यह है कि आप बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव नहीं हो सकते। अब मान लो किसी ने मर्डर कर दिया और उसको प्रूफ हो गया कि किसी ने मर्डर किया है, सिर्फ उस बेसिस पे उसको सज़ा सुनाना काफ़ी नहीं है। ये सारे के सारे फैक्टर भी आपको कंसिडर किए जाने चाहिए। ऐसा इस आ, पूरे के पूरे आर्टिकल के अंदर बात बोली गई है कि जज साहब को ये सारी चीज़ें कंसिडर की जानी चाहिए, और ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है। और उसमें होता क्या है, उसमें यह होता है कि मान लो उस आदमी को फांसी की सज़ा सुना दी गई, ठीक है, उसको डेथ पेनल्टी सुना दिया गया, उसके बाद वो जेल में बंद है।
और जब वो जेल में बंद होता है तो कौन आदमी उसको एक्सेस कर सकता है, कौन आदमी एक्सेस नहीं कर सकता, ये पूरे का पूरा कंट्रोल जो जेल अथॉरिटी करती है। अब मान लो यहाँ पे जो, जो सोशल एक्सपेरिमेंट करने के लिए लोग आते हैं, या फिर जो आदमी को जिसको सज़ा मिली है, अगर वो उसका जो लॉयर होता है बाद में अगर उसको एक्सेस करने के लिए आते हैं तो उसको इंटरव्यू वगैरह नहीं देने देते, तो उसकी जो एक्सेस है वो भी रिस्ट्रिक्ट कर दी जाती है अगर एक बार उसको सज़ा सुना दी गई है। मान लो हाई कोर्ट ने ही सज़ा सुनाई है और केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है, उस केस में भी वो जो कन्विक्ट होता है उसको एक्सेस नहीं दिया जाता, उसकी फैमिली को या फिर प्रैक्टिशनर को या मीडिएटर को। तो ये चीज़ें भी नहीं होनी चाहिए, इसकी उसकी मेंटल हेल्थ जो है इम्पैक्ट होती है। ऐसा इस आर्टिकल के अंदर मोटे मोटे तौर पे कहा गया है। UPSC के पर्सपेक्टिव से आई डोंट थिंक सो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ ना कुछ आया हुआ था तो थोड़ा सा क्रिमिनल रिफॉर्म्स को लेके हल्का फुल्का ये पॉइंट अगर कभी एग्जाम में आए तो लिख सकते हो। जस्टिस, क्रिमिनल जस्टिस रिफॉर्म के बारे में कभी कभार कुछ ना कुछ इंटरव्यू वगैरह में पूछ लेते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। तो ये तो हमने कर ही लिया है। हाँ, अगला जो हमारा है वो है Bengaluru joins global network of the silk cities. देखिए इस समय जो दुनिया में जो है इस समय तेरह सिटी ऐसी हैं जिनको सिल्क सिटी का दर्जा दिया गया है, थर्टीन सिटीज़ इन नाइन कंट्रीज। ठीक है, ये मैं आपके लिए होम असाइनमेंट छोड़ के जा रहा हूँ। आपको ये बताना है कि ये जो थर्टीन सिटीज़ इनका नाम क्या है, इसमें Bengaluru को भी अभी ऐड कर दिया गया है, राइट। तो इंडिया देखिए, वैसे तो वर्ल्ड की जो सिल्क कैपिटल है उसको चाइना माना जाता है, इवन इन सिल्क इंडिया में भी चाइना से ही आया। और सिल्क रूट वो पता ही आपका, आपने एंशिएंट हिस्ट्री मिडिवल हिस्ट्री पढ़ा ही होगा सिल्क रूट वगैरह के बारे में। जो चाइना से जो सिल्क आती थी वो यूरोप के अंदर, मिडल ईस्ट के अंदर बहुत ज़्यादा फेमस था। तो हम यहाँ पे अगर सिल्क की बात करें तो बेसिकली पांच यहाँ पे बेसिक कैटेगरी होती हैं, मलबेरी, ओक तासर, ट्रॉपिकल तासर, मूगा और इरी। पांच कैटेगरी होती हैं सिल्क की ओवरऑल। ठीक है, ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। उसके अलावा साउथ इंडिया में ज़्यादातर सिल्क को प्रोड्यूस किया जाता है, आंध्र प्रदेश वगैरह के अंदर, कर्नाटका वगैरह के अंदर। ठीक है, और तो और सिल्क को लेकर कुछ सिटीज़ काफ़ी फेमस है, जैसे कांचीपुरम, ठीक है, धर्मावरम, आरनी, वो सब बिहार में भी सिल्क प्रोड्यूस किया जाता है। और यहाँ पे जो अगर आप मलबेरी को छोड़ दो, ठीक है, तो बाकी जितनी वैरायटी होती है उसे वन्य सिल्क कहा जाता है। वन्य, वन्य का मतलब होता है फॉरेस्ट, अगर ये जो संस्कृत का वर्ड है, तो बाकी सबको फॉरेस्ट सिल्क कहा जाता है, मलबेरी को फॉरेस्ट सिल्क नहीं कहा जाता। और ये सिल्क बनाया कैसे जाता है, जो हमारे पास जो ककून्स होते हैं सिल्क के, जो लार्वा होता है, अगर आप कभी इसमें कोई यूट्यूब वगैरह पे वीडियो देख सकते हो कैसे बनाया जाता है, बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो मिलेगा आपको। तो ये जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं बेसिकली, है ना, सिल्क के जो कीड़े होते हैं, जो सिल्क वॉर्म्स होते हैं, उनसे ये बनाया जाता है। तो एक बार ये जब ककून वगैरह बना लेते हैं तो उससे इसको डाला जाता है। थोड़ा सा यूट्यूब वगैरह पे वीडियो देखोगे आपको अच्छा लगेगा, समझ में आ जाएगा प्रॉपर तरीके से। ठीक है, बाकी पूरी प्रोसेस यही होती है जो आपके सामने है।
उसके अलावा दोस्तों बात करते हैं बीएसएफ के बारे में। बीएसएफ ने कहना है कि BSF team comes in 50 kilometre to seize cattle. ये बेसिकली आसाम का केस है और आसाम में बीएसएफ के जवानों ने एक ट्रक का पीछा किया। उस ट्रक के अंदर इलीगल तौर से बांग्लादेश से बफेलोज ट्रैफिक की जा रही थी, स्मगलिंग किया जा रहा था और उनको उसने पकड़ लिया। तो ये पंद्रह किलोमीटर तक अंदर आ गए बीएसएफ के जवान। तो उसके बारे में ये पूरी बात है। देखिए बीएसएफ के बारे में आपको एक दो चीज़ें बताता चलूँ कि बीएसएफ की जो जुरिस्डिक्शन है वो अलग अलग स्टेट में अलग अलग हुआ करती थी। पहले गुजरात के अंदर जो बीएसएफ का जुरिस्डिक्शन है वो 80 किलोमीटर हुआ करता था, मतलब बॉर्डर एरिया से 80 किलोमीटर अंदर की तरफ। आ, लेकिन सरकार ने क्या किया, सबको अभी उन्होंने कहा कि हम लोग सबको 50 किलोमीटर करेंगे। तो अभी राजस्थान, आसाम, पंजाब, गुजरात सभी के अंदर 50 किलोमीटर का जुरिस्डिक्शन है बीएसएफ का। मतलब आप इंडिया की बाउंड्री से 50 किलोमीटर तक अंदर बीएसएफ आ सकती है। लेकिन एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, बीएसएफ आने का मतलब ये नहीं कि वहाँ की लोकल पुलिस काम नहीं करती है। तो बीएसएफ कई सारे काम कर सकती है। बीएसएफ बेसिकली तीन ऐसे आर्टिकल हमारे पास, criminal procedure code, passport entry act 1920 और पासपोर्ट एक्ट 1967, इसके तहत में बीएसएफ काम करती है। तो ये किसी को भी अरेस्ट कर सकती है, सीजर कर सकती है, उसके घर की तलाशी वगैरह ले सकती है। लेकिन तलाशी लेने के बाद ये आपको समझने की ज़रूरत है, 24 आवर्स के अंदर बीएसएफ को वो पूरे का पूरा केस वहाँ की लोकल पुलिस को ही ट्रांसफ़र करना पड़ता है। इसका मतलब ये है कि बीएसएफ आपको पकड़ सकती है, अरेस्ट कर सकती है, आपकी प्रॉपर्टी सीज कर सकती है, जैसे यहाँ पे बफेलोज को किया। लेकिन अल्टीमेटली केस वो वहाँ की लोकल पुलिस के पास ही जाता है, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर जो है वो पुलिस का ही मामला होता है, राइट। वो स्टेट पुलिस का ही मामला होता है, बीएसएफ उसमें कुछ नहीं कर सकता। थोड़े समय पहले इसको लेकर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी भी हुई थी। बीएसएफ जो है वो एक बॉर्डर गार्डिंग ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया की, जो कि पाकिस्तान और बांग्लादेश बॉर्डर पे बीएसएफ जो है basically border security force Pakistan border पे और बांग्लादेश बॉर्डर पे ये जो है एक्टिव रहती है। और बीएसएफ जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आती है, ये तो आपको पहले से पता ही है, इसमें तो कुछ बताने का है नहीं। और जब पाकिस्तान के साथ इंडिया का वॉर हुआ था 1965 के बाद, उसके बाद हम लोगों ने बीएसएफ को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। और बीएसएफ का जो है एक अपना हेडक्वार्टर होता है, वो सारी की सारी चीज़ें। इंडिया में जो है seven central armed police forces होती हैं, सात, जिसमें से एक बीएसएफ भी है, ठीक है। बाकी जैसे आसाम राइफल हो गया, आईटीबीपी हो गया, ये सब आपको मैंने पहले बता रखा है सब कुछ। तो उसके अलावा हमारा सीआरपीएफ हो गया, ठीक है, और एनएसजी हो गया, और सशस्त्र सीमा बल एसएसबी हो गया, ये सब हमारे सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के अंदर में ही आते हैं। और बीएसएफ वन टू थ्री फोर five six और बीएसएफ जो आ, जो हमारा सीआईएसएफ होता है बेसिकली, जब आप एयरपोर्ट्स वगैरह पे जाते हो, मेट्रो स्टेशन वगैरह पे जाते हो, तो वहाँ पे सीआईएसएफ के सीआईएसएफ के जवान आपको देखने को मिलते हैं। और जब उनके कंधे पे देखोगे तो सीआईएसएफ लिखा रहता है। तो ये सेवन बेसिकली हमारी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज होती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला जो टॉपिक हमारा वो है किसको लेके, नॉर्थ ईस्ट को लेके। एनएससीएन के के का मतलब होता है खापलांग। तो ये जैसे खापलांग एक लीडर है बेसिकली उनके, तो इनके नाम पे इसका नाम पड़ा हुआ है। दो एनएससीएन है हमारे पास, एक एनएससीएन है खापलांग केसे और एक एनएससीएन है आईएम, आइजैक मुवा इसको बोलते हैं, तो ये भी इसके लीडर हैं। तो जो खापलांग ग्रुप है वो इतना ज़्यादा वायलेंट नहीं है, लेकिन जो आइजैक मुवा वाला ग्रुप है वो थोड़ा सा ज़्यादा वायलेंट है। अब नागालैंड में लेकर क्या इशू होते हैं वो आपको बताने की ज़रूरत नहीं कि नागालैंड में वहाँ पे जो बात की जाती है वो नागालिम की बात की जाती है, ग्रेटर नागालिम। और नागा, क्योंकि नागालैंड के अंदर मैं काफ़ी जाता भी हूँ तो वहाँ के कल्चर के बारे में मुझे काफ़ी पता है चीज़ें। नागा कोई एक ट्राइब नहीं है, नागा एक एथनिक ग्रुप है और इसके अंदर बहुत सारी ट्राइब्स आती हैं। तो कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि नागा कोई पर्टिकुलर ट्राइब है, नहीं, नागालैंड के अंदर जितने भी लोग रहते हैं वो सब नागा बोल, उनको सबको नागा बोला जाता है, राइट। और बहुत सारी ट्राइब्स हैं नागा के अंदर। तो ये सिर्फ नागालैंड में ही नहीं रहते, कुछ कुछ लोग आसाम में भी रहते हैं, कुछ लोग मणिपुर में रहते हैं, कुछ लोग नागालैंड में तो खैर रहते ही हैं, कुछ लोग आंध्र प्रदेश के अंदर भी रहते हैं, अरुणाचल प्रदेश के अंदर। तो इनका कहना है कि जितने भी नागा पॉपुलेशन है वो सब एक ही स्टेट के अंदर होने चाहिए और इसको नागालिम बोलते हैं। और इनकी मेजर डिमांड क्या है? इनकी मेजर डिमांड दो है बेसिकली। एक तो इनका कहना है कि हमारा सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए और दूसरा कहना है कि हमारा सेपरेट फ्लैग होना चाहिए। हालांकि इनका एक पहले ये लोग सेपरेट कंट्री की डिमांड करते थे, वो डिमांड अभी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रही, अभी ये सिर्फ दो ही डिमांड है। लेकिन यूनियन गवर्नमेंट कहती है कि भैया ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, separate constitution separate flag. India में सिर्फ जे एंड के के लिए सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन हुआ करता था, लेकिन अभी वो भी खत्म हो गया है, तो आपके लिए तो हम अलग से बना ही नहीं सकते। और ये जो नागालैंड वाली डिमांड है दोस्तों, कोई आज की नहीं है, ये बहुत पुरानी डिमांड है, ये आज़ादी के पहले सी क्या पहले की डिमांड है। एक्चुअली वहाँ पर एक बहुत बड़े लीडर हुआ करते थे पहले, उनका नाम था ए जेड फिजो। मैं आज़ादी से पहले की बात कर रहा हूँ, 1847 से पहले की बात कर रहा हूँ। तो ए जे फिजो ने ब्रिटिश लोगों के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया और कॉन्टैक्ट भी किया, उनसे डिमांड किया कि नागालैंड की हिस्ट्री वो इंडिया की हिस्ट्री से बिल्कुल अलग है, इसीलिए हम लोग इंडिया का पार्ट नहीं बनना चाहते। हालांकि इनको बाद में इंडिया का पार्ट बनाया गया, लेकिन इन्होंने उसके प्रोटेस्ट में एक संस्था बनाई जिसे कहा गया Naga National Council. Naga National Council. Naga National Council बाद में दो ग्रुप में बंट गया। देखो जैसे होता ही है ना कि बड़े बड़े जो म्यूज़िक बैंड होते हैं वो भी अलग अलग टुकड़ों में बंट जाते हैं, और इनके जो लीडर्स थे बेसिकली उनके बीच में कुछ आपस में झगड़ा हो गया था, तो इन्होंने अपने दो ग्रुप बना लिए। तो एक को कहा गया N S C N Isak Muivah और दूसरे को कहा गया N S C N Khaplang. ये बस थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। इन्हीं दो ग्रुप्स में को लेके जो है सरकार ने बार बार इनके साथ कोलैबोरेशन किया है, वो सारी की सारी चीज़ें। और 2015 में इंडियन गवर्नमेंट ने इनके साथ जो है एक फ्रेमवर्क अग्रीमेंट किया था।
फ्रेमवर्क अग्रीमेंट इनके साथ किया था और उसके बाद से वहाँ पे काफ़ी पीस का माहौल है। लेकिन दोबारा से you know Indian army के द्वारा गलती से तेरह सिविलियंस को मार दिया गया था, जिसको लेके बाद में वहाँ पे अफसपा को लेके दोबारा से डिमांड खड़ी हो गई थी। उसको पूरे मामले को लेके ही ये पूरा आर्टिकल दिया गया है। तो जो एनएससीएन का जो खापलांग ग्रुप है, उन्होंने दूसरे ग्रुप्स के सबको बोला है कि आप एक साथ मिल के आइए, नागालैंड के डिमांड को एक साथ हम लोग बढ़ाएंगे, हम अकेले कुछ भी नहीं कर सकते हैं। वो बड़ी बड़ी बातें जो है यहाँ पे बोली गई हैं और तो इसमें कुछ खास है नहीं। आगे बढ़ते हैं। जो क्वेश्चंस आपको लोगों को कल एमसीक्यूज करने के लिए दिए थे, बहुत सारे बच्चों ने बहुत सही आंसर दिया। और एक चीज़ आपको मैं बताता चलूँ कि सारे के सारे क्वेश्चन यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस दिए हुए हैं। दो हज़ार तीन के क्वेश्चन भी हैं, टू थाउजेंड ट्वेल्व का क्वेश्चन भी है एक, टू थाउजेंड नाइन, ठीक है, ये थोड़ा सा क्वेश्चन पुराने वाले हैं। आ, अब तो आजकल ऐसे क्वेश्चन आते नहीं असर्शन रीजनिंग वाले, लेकिन दो हज़ार बारह तेरह से पहले इस तरह के क्वेश्चन बहुत फ्रिक्वेंटली आया करते थे। तो ये दो हज़ार बारह का क्वेश्चन है एक्चुअली यूपीएससी का। तो इसका जो सही आंसर है वो है ये A, A is true and R is false. तो union executive is headed by the president of India, there is no limitation, ऐसा नहीं है, प्रेसिडेंट की पावर के ऊपर भी लिमिटेशंस होती हैं। कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी अनलिमिटेड काम नहीं करती है, चाहे वो कोई भी हो। Electoral college of the president consist of one, three and four, तो इसके अंदर टू नहीं है। Elected member of both houses of the state legislature, state legislature के अंदर दो हाउसेज होते हैं, अपर हाउस लोअर हाउस। तो वहाँ पे जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं लोअर हाउस के, सिर्फ वही पार्टिसिपेट कर सकते हैं, दूसरे लोग पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। प्रेसिडेंट की इलेक्शन में कौन पार्टिसिपेट नहीं करता है ये जानना ज़्यादा ज़रूरी है। नॉमिनेटेड मेंबर ऑफ राज्यसभा नहीं करते, जो बारह लोगों को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। Nominated member of the state legislative assembly ये भी नहीं करते। मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, ध्यान दो, तो legislative council, legislative assembly, assembly वाले पार्टिसिपेट करते हैं, काउंसिल वाले पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, चाहे वो इलेक्टेड हो चाहे वो नॉमिनेटेड हो। तो बाई कैमरल लेजिस्लेचर के अंदर की मैं बात कर रहा हूँ। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओगे कि इंडिया में कौन कौन से स्टेट्स हैं जहाँ पे बाई कैमरल लेजिस्लेचर काम करता है अभी भी, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। उसके बाद nominated member of the union territories वो दिल्ली एंड पुडुचेरी, वहाँ पे सिर्फ इलेक्टेड मेंबर ही पार्टिसिपेट करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ने आंसर बिल्कुल सही दिया, यूपीएससी का क्वेश्चन है। अगर आपका आंसर सही है तो आप अपने आप को थोड़ा सा खुश रख सकते हो कि हाँ भैया यूपीएससी वाले क्वेश्चन हैंडल करने की पोजीशन में आप आ गए हो। Which one of the following is not correct regarding the presidential election, ये थर्ड वाला डी स्टेटमेंट इसका करेक्ट है। President election may be postponed on the ground that the electoral college is not incomplete, ऐसा नहीं होता है। इलेक्टोरल कॉलेज कंप्लीट हो या ना हो, प्रेसिडेंट का इलेक्शन तो होना ही होना है, और वैसे भी इलेक्टोरल कॉलेज ही कंप्लीट होता ही है, ठीक है। कंप्लीट का मतलब इनका ये कहना है कि मान लो अभी जो है लोकसभा डिसोल्व हो गया है ना, नया इलेक्शन, तो उस समय इलेक्टेड मेंबर तो नहीं होंगे, क्योंकि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में तो इलेक्टेड मेंबर पार्टिसिपेट करेंगे ना, और मान लो लोकसभा ही खत्म हो गया, नया इलेक्शन होने वाला है, तो क्या उस केस में प्रेसिडेंट के इलेक्शन को पोस्टपोन किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो इसीलिए ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल आपकी करेक्ट नहीं है। Consider the following statement in electoral college of the president, ये थोड़ा सा टेक्निकल सा क्वेश्चन है, लक्ष्मीकांत में डायरेक्ट आप यहाँ से क्वेश्चन देख सकते हो, तो इसका स्टेटमेंट हो जाता है ओनली टू। तो वैल्यू ऑफ द एमपीज, तो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं उनकी वोट कैसे कैलकुलेट की जाती है? By dividing the total value of MLAs. तो जितने भी हमारे एमएलएज होते हैं, टोटल एमएलएज, ठीक है, उनकी उनकी वोट को डिवाइड किया जाता है, उनकी वैल्यू वो होती है जो वोट की, उसको डिवाइड किया जाता है एमपीज के नंबर से, ठीक है। जितने हमारे एमपीज़ हैं वो डिवाइड किया जाता है और वो जितनी एमएलएज की वोट होती हैं उसके साथ। तो इसीलिए ये हमारी सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है, क्योंकि ये क्वेश्चन 2003 में पूछा गया था यूपीएससी में, तो ये उस समय का क्वेश्चन है, है ना। There were more than 5000 votes in the latest election, तो उस समय की ये बात करता है, तो इसलिए ये थोड़ा सा पीछे वाला current affairs ज़्यादा चला गया, बट ठीक है, कोई बात नहीं। तो our only two is correct. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, Ukraine crisis to headline India US two plus two meet. तो टू प्लस टू मीट में आपको पता ही है क्या होता है, जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं वो, ठीक है, मीटिंग करेंगे, और फॉरेन मिनिस्टर के साथ साथ हमारे जो है एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो जयशंकर जी हैं वो वहाँ पे पहुँच गए हैं, और उनके साथ साथ राजनाथ सिंह जी डिफेंस मिनिस्टर। तो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर इंडिया वाली साइड से, और ये दोनों ही मिनिस्टर मिस्टर ब्लिंकन और मिस्टर ऑस्टिन अमेरिका वाली साइड से, ये आपस में मीटिंग करने वाले हैं, इसलिए इसको टू प्लस टू बोला जाता है। दो मिनिस्टर हमारी तरफ से, दो मिनिस्टर आपकी तरफ से, टू बोला जाता है। तो ये काफ़ी डीप रिलेशन होता है। टू प्लस टू का मतलब ये है कि अभी आपकी जो रिलेशन है वो सिर्फ और सिर्फ ट्रेड तक लिमिटेड नहीं रही, वो स्ट्रेटेजिक रिलेशन है। मतलब उसके अंदर हम लोग डिफेंस भी इंक्लूड करते हैं, या फिर और फॉरेन पॉलिसी के अलाइनमेंट की बात करते हैं, वो सारी सारी चीज़ें होती हैं। तो कई बड़े बड़े अग्रीमेंट होने वाले हैं इंडिया यूएसए के बीच में, कई का नाम यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए अभी फाइनली तो कुछ हुआ नहीं है, सिर्फ बातचीत ही होगा, क्योंकि डिफेंस प्रोक्योरमेंट करना, ये डील करना बड़ा लंबा समय लगता है इसके अंदर। खैर जो मेजर फोकस रहेगा वो रहेगा मॉस्को वाला, क्योंकि इंडिया ने डिस्काउंट में वहाँ पे तेल खरीदा है। तो अमेरिका कहता है कि भाई आपको रशिया से तेल खरीदने की ज़रूरत नहीं है, हम आपको अल्टरनेटिव प्रोवाइड करवा सकते हैं, क्योंकि अमेरिका खुद बहुत ज़्यादा तेल प्रोड्यूस करता है, one of the major oil producing country in the world. So America is saying to India कि you do not need to buy Russian oil, we can provide you some alternate solutions if you are ready. India ने कहा कि no, we are not ready because हमें डिस्काउंट चाहिए। <laughs> अगर आप डिस्काउंट में दे सकते हो तो हम सोच सकते हैं, अदरवाइज तो हम लोग रशिया से ही खरीदेंगे। उसके अलावा कई और चीज़ों पे इन्होंने बात करने वाले हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज पे बात करेंगे, और कई ऐसे डिफेंस अग्रीमेंट है जो हो सकते हैं इंडिया के बीच में, जैसे कुछ प्रीडेटर हेलीकॉप्टर वगैरह हम लोग वहाँ से ले सकते हैं। हमारे पास, इंडिया के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, एक का नाम है विक्रमादित्य जो कि हम लोगों ने रशिया से ख़रीदा था, और दूसरा है विक्रांत जो कि हमारा इंडिजेनस है। तो इनके लिए भी हम लोग फाइटर एयरक्राफ्ट खरीद सकते हैं अमेरिका से। और उसके अलावा P eighty one maritime patrol aircraft होते हैं और M H six sixty R multi role helicopter, ये भी हम लोग अमेरिका से खरीद सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि आने वाले समय में रशिया के साथ साथ अमेरिका से भी हम लोग बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरह के वेपन्स खरीदने वाले हैं। ये बेसिकली यहाँ पे पूरी बात बोली गई है मोर और लेस। जब अग्रीमेंट होगा तो डिटेल में पढ़ेंगे, अभी तो इतना हमारे लिए काफ़ी है। Bengal coast faces most erosion, ये एक्चुअली पार्लियामेंट के अंदर सवाल पूछा गया था और उसके जवाब में uh, हमारे जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है उन्होंने आंसर किया है। उनका कहना है कि इंडिया में आ, इंडिया का देखिए बहुत बड़ा कंट्री है, इंडिया में जो है six thousand nine hundred and zero seven kilometre लंबी कोस्ट लाइन है, समझ रहे हो, मतलब छः सात हज़ार किलोमीटर के लगभग इंडिया का टोटल कोस्ट लाइन होता है, टोटल कोस्ट लाइन होता है। तो उसके बारे में इन्होंने कहा है कि Coastal Erosion होना एक बहुत आम सी बात है, लेकिन अगर हम लोग ओवरऑल उसकी बात करें तो बंगाल के अंदर सबसे ज़्यादा Coastal Erosion इस समय इंडिया में हो रहा है, ठीक है। वो इन्होंने एक बात बोली है। अगर आप कोस्टल एरियाज़ की बात करो तो यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हो हमारे यहाँ पे जो कोस्टल प्लेन्स हैं वो अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। काठियावाड़ कोस्ट गुजरात वाले में, कोंकण कोस्ट महाराष्ट्र यहाँ पे गोवा वगैरह में, मालाबार कोस्ट जो है केरला कोस्ट पे, कोरोमंडल कोस्ट तमिलनाडु, आंध्रा कोस्ट इसको जो है नदन सरकार कोस्ट भी बोलते हैं, उत्कल कोस्ट और यहाँ पे आती है सुंदरबन कोस्ट वेस्ट बंगाल वाले रीजन में। ये हमारे कोस्टल प्लेन्स हैं। और अगर आप कोस्टल बाउंड्री की बात करते हो तो जो मेन लैंड जो स्टेट है गुजरात में इंडिया के सबसे लंबा कोस्ट लाइन है सिक्सटीन हंड्रेड किलोमीटर, उसके बाद आता है तमिलनाडु, फिर आता है आंध्र प्रदेश और फिर आता है महाराष्ट्र, केरला। ये थोड़ा सा आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में और इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको याद करना है। आंध्रा अंडमान एंड निकोबार क्योंकि यूनियन टेरिटरी है इसलिए हम इसको स्टेट्स के अंदर कंसिडर नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपको वैसे कंसिडर करना है पॉलिटिकल यूनिट तो येस अंडमान निकोबार सबसे ज़्यादा कोस्टल एरिया शेयर करता है इंडिया में, ठीक है। ये थोड़ा आपको यहाँ पे देख लेना है। और तो इसमें कहा कि कुछ खास खास है नहीं। इसने और भी स्टेट्स के बारे में बताया है कि कौन कहाँ पे कितना कितना इरोजन हो रहा है। इतनी ज़्यादा डिटेलिंग यूपीएससी के लिए रिक्वायर्ड होती नहीं, ठीक है, बस आपको थोड़ा बहुत यही पता होना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं। India's learning poverty has shot up. देखिए जो वर्ल्ड बैंक के ग्लोबल डायरेक्टर हैं ऑफ एजुकेशन जेमी सावेंद्र, इन्होंने इंडिया में एक्चुअली विजिट किया है और इनसे जब सवाल जवाब पूछे गए तो कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें निकल के सामने आई। तो पहले तो इन्होंने ये कहा कि देखो पेंडेमिक की वजह से दुनिया भर के एजुकेशन सिस्टम की वाट लग गई है, तो इंडिया का सिस्टम भी पीछे नहीं है, इंडिया का एजुकेशन सिस्टम भी काफ़ी सफ़र कर रहा है। कुछ फैक्ट आपको बताने हैं तो आप अपने आंसर के अंदर बता सकते हो डेफिनेटली, और यहाँ से आप क्वेश्चन भी लिख सकते हो। आप ये लिख सकते हो कि सिंपल सा क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पे लिखने के लिए देता हूँ, impact of pandemic, discuss the impact of, ऐसे लिख सकते हो, discuss the impact of pandemic on education sector in India.
ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ देखनी है, अगर थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो हम सिर्फ एजुकेशन सेक्टर में क्या क्या करने वाले हैं, सिर्फ प्राइमरी सेक्टर ही मत बोलना कि primary school and all that, primary education. भैया यहाँ पे सेकेंडरी एजुकेशन भी आएगा, हायर एजुकेशन भी आएगा, क्योंकि उसने कोई मेंशन नहीं किया कि प्राइमरी एजुकेशन पे ही फोकस करना है। तो कई बार हम लोग यूपीएससी के आंसर लिखने में ये गलती भी कर देते हैं, हम क्वेश्चन को डीपली नहीं पढ़ते, क्वेश्चन की डिमांड को नहीं पढ़ते हैं। और यहाँ पे वो इंपैक्ट की बात कर रहा है, तो इंपैक्ट का मतलब सिर्फ ये नहीं कि नेगेटिव इंपैक्ट की बात कर रहा है, ओवरऑल इंपैक्ट की बात कर रहा है। कुछ इंपैक्ट पॉजिटिव भी हो सकते हैं, कुछ इंपैक्ट नेगेटिव भी हो सकते हैं। पॉजिटिव इंपैक्ट में जैसे डिजिटल एजुकेशन की आप बात कर सकते हो, है ना। ये सेक्टर इंडिया में पहले बहुत पीछे था, लेकिन इसकी वजह से डिजिटल प्लेटफॉर्म सामने आ रहे हैं, जिससे हम लोग अभी एनालिसिस कर रहे हैं यूट्यूब के थ्रू। ये भी तो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है ना एजुकेशन का। अनअकैडमी, बाईजू, प्रेप IAS, दुनिया भर के एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं। तो ये भी तो एक पॉजिटिव ही आउटकम है कहीं ना कहीं। तो आपको इम्पैक्ट में नेगेटिव पॉजिटिव दोनों बताने हैं, ठीक है। और इंडिया के एजुकेशन सेक्टर सेक्टर के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं वो आपको बतानी है। तो impact of education sector in India, ठीक है। तो उसमें आप क्या कर सकते हो, अगला mention some challenges and suggest some measures, ठीक है। छोटा सा क्वेश्चन है, ओनली 150 वर्ड्स और 10 मार्क्स, ठीक है, ये हो जाएगा आपका आंसर। तो आगे बढ़ते हैं। तो कुछ देखिए, हमेशा आपके मेंस के एग्जामिनेशन में फैक्ट आपके काम आते हैं, क्योंकि आप जब भी कोई स्टेटमेंट लिखते हो, मान लो आपने लिखा कि India's education sector is badly hit by pandemic, ये बहुत ही जनरल सी स्टेटमेंट है, लेकिन इस स्टेटमेंट के अंदर वेट होना चाहिए। वेट कैसे होगा? वेट तब होगा जब आप उस अपनी स्टेटमेंट को किसी फैक्ट के साथ बैकअप करते हो, उसको एविडेंस प्रोवाइड करवाते हो। एग्जामिनर आपसे एविडेंस चाहता है, वो आपका ओपिनियन नहीं चाहता। आपके ओपिनियन के साथ अगर कोई फैक्ट, कोई सर्वे, कोई रिसर्च, कोई स्टडी अगर वो अग्री करती है, तब आपकी स्टेटमेंट के अंदर जो है ग्रेविटी आता है। तो क्या बताओगे आप? जैसे प्रथम एसर सर्वे हुआ, इसने इसकी आप यहाँ पे फैक्ट बता सकते हो कि इंडिया में जो ग्रेड थ्री के जो स्टूडेंट हैं, ठीक है, वो सिंपल सब्ट्रैक्शन पहले सिर्फ 24% बच्चे कर पाते थे 2018 में, और अभी सिर्फ और सिर्फ 16% बच्चे ही सिंपल सब्सट्रैक्शन का सवाल कर पाते हैं। मान लो भैया चार में से दो माइनस करो, ये सिंपल सवाल है। पहले 24% कर सकते थे, अब सिर्फ 18% ही कर पाते हैं। और जैसे पहले इंडिया में 53% जो बच्चे होते थे जो दसवीं क्लास दसवीं जिसका 10 साल एज होती थी, एज ऑफ 10, वो लोग सिंपल टेक्स्ट पढ़ सकते थे, लेकिन अभी उससे पहले 70% बच्चे जो है उसको पढ़ सकते थे। या फिर आप ये कह सकते हो कि ऐसे बच्चे जो पहले जिनकी संख्या 53% हुआ करती थी, जो सिंपल टेक्स्ट पढ़ सकते थे, जिनके अभी 53% पढ़ सकते हैं, पहले 70% बच्चे पढ़ सकते थे। तो पहले 100 में से 70 बच्चे सिंपल टेक्स्ट पढ़ सकते थे, लेकिन अब सिर्फ 53% बच्चे ही सिंपल टेक्स्ट पढ़ पाते हैं। तो एजुकेशन का लेवल तो बहुत डाउन हुआ है पेंडेमिक के समय में, ठीक है। लेकिन कुछ कुछ अच्छी चीज़ें भी हुई हैं, जैसे एजुकेशन टेलीविज़न या रेडियो के थ्रू या डिजिटल एजुकेशन वगैरह के थ्रू हम लोग पढ़ सकते हैं। प्रॉब्लम हम लोगों को सबको पता है, सोल्यूशन क्या है? पहला सोल्यूशन है तो स्कूल ओपन करने का, ठीक है, लेकिन सिर्फ स्कूल ओपन करना ही काफ़ी नहीं है, एनरोलमेंट करवाना भी ज़रूरी है। लाखों की संख्या में बच्चे एजुकेशन अब जो है वो स्कूल ओपन होने के बाद भी स्कूल में नहीं आ रहे हैं, तो सबसे पहले बच्चे उनको स्कूल में लेके आना है। दूसरी बात, माइग्रेंट्स के बच्चे कहाँ चले गए ये किसी को नहीं पता है ना, क्योंकि माइग्रेशन की वजह से पूरे का पूरा सिस्टम जो है वो इधर से उधर हो गया है। तो उन बच्चे को पहले तो आइडेंटिफाई करना है, उनको स्कूल में एडमिशन करवाना है। तीसरी स्टूडेंट यहाँ पे जो है फंडामेंटल्स पे फोकस करना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आउट ऑफ स्कूल होने की वजह से उनकी जो बेसिक लर्निंग है वही छूट गया है। तो जब वो स्कूल में जाएंगे तो एडवांस एडवांस सिलेबस नहीं पढ़ पाएंगे, तो उनको बिल्कुल फंडामेंटल से स्टार्ट करवाना है, बिल्कुल शुरू से स्टार्ट करवाना है और कैचअप करना है। जिनका सिलेबस छूट गया है पहले तो वो कैचअप करना है, ब्रिज कोर्सेज वगैरह हम लोग यहाँ पे चला सकते हैं। उसके अलावा प्राइवेट स्कूल्स और गवर्नमेंट स्कूल, ठीक है, इनकी क्वालिटी के अंदर जितना गैप है उस गैप को मिनिमाइज करना है, वो चीज़ें हो गई। और तीसरी चीज़, education technology in general has the potential to be great equalizer but still divider around the world. Education जो जो डिजिटल एजुकेशन है उससे काफ़ी बेनिफिट हुआ है, लेकिन ज़्यादातर बेनिफिट उनका हुआ है जिनके पास सोर्सेज हैं, जिनके पास मोबाइल फ़ोन है, इंटरनेट कनेक्शन है, दूसरों के पास नहीं है। तो जो डिवाइड एजुकेशन में पहले हुआ करता था वो वो डिवाइड अभी और ज़्यादा बढ़ गया है, तो उस डिवाइड को भी कम करना है। तो सरकार को इसके बारे में थोड़ा बहुत सोचना चाहिए। देखिए इस आर्टिकल, क्योंकि editorial नहीं है, ये सिर्फ एक इंटरव्यू है, तो यहाँ पर ज़्यादा डिटेल प्रोवाइड करवाई नहीं गई है, लेकिन जितनी प्रोवाइड कराई गई है मेरे ख्याल से यहाँ से हम अपने आंसर के अंदर एक सोल्यूशन वाला पार्ट तो डेफिनेटली लिख ही सकते हैं। प्रॉब्लम्स वगैरह के बारे में हम लोग पहले डिटेल में चर्चाएँ कर चुके हैं, हाँ, क्योंकि आज का editorial सेक्शन ये है तो इस पर हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करेंगे। Care Economy के बारे में बात हो रही है। Care Economy, Care Economy का दोस्तों मतलब क्या होता है? Care Economy जैसे आपका नर्सिंग हो गया, ये भी Care Economy का पार्ट आता है। इवन आपका जो मेडिकल होता है ये पूरा Care Economy के अंदर पार्ट आता है। उसके अलावा जो चाइल्ड केयर होता है ये भी Care Economy का पार्ट आता है। जो ओल्ड एज, जो ओल्ड पर्सनस होते हैं उनकी टेक केयर करना, ये भी जो है Care Economy का पार्ट आता है। आंगनबाड़ी के जो वर्कर्स होते हैं वो भी, ये वो जो वर्क होता है वो भी Care Economy का ही पार्ट होता है। इवन जो डोमेस्टिक वर्कर्स होते हैं वो भी Care Economy का ही पार्ट होते हैं। तो ये होती है Care Economy, ठीक है। आईएलओ मतलब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को का क्या कहना है डेफिनेशन का, consisting of the activities and relation involving the meeting of the physical, psychological, emotional need of the adults and the children, old, young, frail and able bodied. इस तरह की डेफिनेशन जो फिक्स होती हैं आप डेफिनेटली उसको याद कर सकते हो, दो चार बार पढ़ोगे याद हो जाएगा और आपने आंसर में लिखने में बहुत हेल्प करने वाला है। तो ऐसी कोई भी एक्टिविटी जो कि बच्चों को, यंग को, ओल्ड को, उनकी टेक केयर करने के काम आता है, और ये टेक केयर कई तरह का हो सकता है, वो फिजिकल भी हो सकता है, मेंटल भी हो सकता है, इमोशनल भी हो सकता है, उसे हम लोग Care Economy बोलते हैं। और ये डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है। डायरेक्ट एक्टिविटी जैसे बच्चे को दूध पिलाना है ना, नर्सिंग करना, ओल्ड लोगों की टेक केयर करना, वो सब हो सकता है। इनडायरेक्ट जैसे कुकिंग करना, क्लीनिंग करना, वो सब Care Economy का पार्ट आता है। ये दोस्तों पेड भी हो सकता है, अनपेड भी हो सकता है, दोनों ही हो सकते हैं। जैसे जो नर्सिंग होती हैं हॉस्पिटल्स में वो तो पेड वर्कर्स होते हैं, राइट। जो आंगनवाड़ी वर्कर्स होते हैं वो भी पेड वर्कर्स होते हैं। लेकिन जो मदर्स होती हैं घरों में, जो बच्चों का टेक केयर करती हैं, अपने सास ससुर का टेक केयर करती हैं, वो तो अनपेड होता है, राइट। तो दोनों हो सकते हैं, पेड भी हो सकता है, अनपेड वर्क भी हो सकता है। तो वीमेन का जो अनपेड वर्क है वो इंडिया के टोटल जीडीपी का 3.1% है, जो कि बहुत बड़ा पार्ट है, 3.1%, ठीक है। और 2011 में, 2019 में गवर्नमेंट का सर्वे हुआ था जिसमें कहा था कि जो उन, 26 लाख जो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, आउट ऑफ 39 लाख वो महिलाएं हैं, और बचे हुए जो 13 लाख हैं वो, वो मेल्स हैं, राइट। उसके अलावा पेंडेमिक के समय में क्या हुआ कि जो केयर वर्क, जो केयर इंडस्ट्री है, बिल्कुल पूरा केयर वर्कर्स की डिमांड, डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई, चाहे वो बच्चों की टेक केयर करना हो, चाहे वो ओल्ड एज की टेक केयर करना हो, और हॉस्पिटल्स में क्योंकि बहुत ज़्यादा पेशेंट आने लगे तो नर्सिंग की डिमांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी, राइट। तो वो चीज़ें हुई। इवन इंडिया की नर्सेज की डिमांड मिडल ईस्ट में भी बहुत ज़्यादा है। केरला वगैरह से, तमिल, कर्नाटका से, तमिलनाडु से बहुत सारी नर्सेज जो हैं वो, वो मिडल ईस्ट कंट्रीज़ में काम करने के लिए जाती हैं। तो Care Economy बेसिकली धीरे धीरे दुनिया भर में बढ़ रही है। तो हमारा ज़्यादा फोकस पेड, पेड के Care Economy के ऊपर नहीं है, हमारा फोकस होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा अनपेड Care Economy के ऊपर होना चाहिए, जो महिलाएं होती हैं, क्योंकि जब महिलाएं लेबर पार्टिसिपेशन में पार्ट, पार्टिसिपेट नहीं करती हैं। अब आप सोच के देखिए कि कोई महिला है वो बैंक में जॉब करती है, या वो डोमेस्टिक वर्कर है, या फिर आंगनबाड़ी वर्कर है, या कोई भी है, तो डेफिनेटली वो पैसा अर्न कर रही है जो हमारी जीडीपी में डायरेक्ट कंट्रीब्यूट कर रहा है। लेकिन जो मदर्स होती हैं वो तो कंट्रीब्यूट नहीं कर रही हैं जीडीपी के अंदर। मदर्स वो इनडायरेक्टली कंट्रीब्यूट कर रही हैं, वो बच्चे के डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट करती हैं, नेशन बिल्डिंग में पार्टिसिपेट करती हैं, फैमिली को रेज करने में पार्टिसिपेशन होता है, जो कि किसी भी तरह से कम जो है पेड के कंपैरिजन में कम नहीं है, लेकिन उनके काम को इतना ज़्यादा रिकग्नाइज नहीं किया जाता जितना ज़्यादा किया जाना चाहिए, जो अनपेड वर्कर्स होते हैं, ठीक है, Care Economy में जो पार्टिसिपेट करते हैं। तो कई सारी प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे और कई सारे स्टेप्स भी लिए गए हैं, तो मैंने इन दोनों को एक साथ ही क्लब कर दिया है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि Care Economy को, को, के टेक केयर के लिए जितना ज़्यादा ध्यान दिया जाना चाहिए उतना फंडिंग वगैरह सरकार नहीं कर रही है। तो बजट अलॉटमेंट जो है उतना ज़्यादा नहीं है, चाहे वो प्राइम प्री प्राइमरी एजुकेशन हो, मैटरनिटी हो, डिसेबिलिटी हो, सिकनेस बेनिफिट वगैरह हो, तो उतना हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं है। कई बार आपने देखा होगा बिल्डिंग्स वगैरह में आप जाते हो तो वहाँ पे डिसेबल्ड लोगों के लिए कोई खास प्रोविज़न है ही नहीं, राइट। तो उनको भी सीढ़ियों पे चढ़ के जाना पड़ता है, समस्याएं हैं बहुत सारी। जो एल्डरली पीपल होते हैं उनके लिए लिफ्ट नहीं होती है, उनको सीढ़ियों में चढ़ के जाना पड़ता है, बहुत सारी समस्याएं हैं यहाँ पे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो Care Economy के हिसाब से उसको नहीं बनाया गया, पहली बात तो ये। दूसरी बात क्रैचेस। क्रैचेस का मतलब क्या होता है? आपने कई बार देखा होगा जो प्राइवेट कंपनीज वगैरह होती हैं या कई बार आपने ऐसे कुछ खास पुलिस स्टेशन वगैरह भी देखे होंगे जहाँ पे जो महिलाएं होती हैं जिनके छोटे बच्चे होते हैं तो वहाँ पे प्लेग्राउंड टाइप का बना दिया जाता है, तो बच्चे वहाँ पे खेलते रहते हैं, आराम से टाइम स्पेंड हो जाता है। उनकी जो मदर्स होती हैं वो काम कर सकती हैं, जो फैक्ट्रीज वगैरह में काम करती हैं, प्राइवेट कंपनीज में काम करती हैं, वो उनको क्रैचे बोलते हैं। अब सरकार ने क्रैचे की स्कीम तो चला दिया, लेकिन इसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा, कितना इंप्लीमेंट हो रहा है, ये किसी को नहीं पता। तो इसका थोड़ा सा you know observe करने की ज़रूरत है, इसको थोड़ा सा ट्रैक ट्रैक करने की ज़रूरत है। आंगनवाड़ी वर्कर्स को आज भी इंडिया में फॉर्मल वर्कफोर्स नहीं माना जाता, और क्योंकि इनको वर्कफोर्स नहीं माना जाता फॉर्मल, इसलिए बहुत सारे बेनिफिट जो इनको नहीं मिल पाते, इंश्योरेंस वगैरह हो गया, हेल्थ फैसिलिटीज़ वगैरह हो गया, वो सारी की सारी चीज़ें, ये यहाँ पे बहुत बड़ी समस्या है। दूसरी बड़ी समस्या ये है कि जो एम्प्लॉयर्स होते हैं, मतलब जैसे टाटा, बिरला, अंबानी, जो कि जो प्रोवाइड करवाते हैं, सिर्फ 49% एम्प्लॉयर्स ही क्रैचे फैसिलिटी प्रोवाइड करवाते हैं अपने प्लेसेस में। अब ये समझ के देखिए कि किसी का किसी कोई मदर है, उसका बेबी बहुत छोटा है, वो तीन चार महीने का है या पाँच महीने का है, एक साल का है, उसको टेक केयर की रिक्वायरमेंट है। अगर उसको अपनी फैक्ट्री के अंदर, अपनी कंपनी के अंदर अगर क्रैचे फैसिलिटी मिलेगा तो वो जॉब पे जा सकती है, अदरवाइज उसको मजबूरी में घर पे ही रहना पड़ता है। तो बहुत सारी महिलाएं इंडिया में ऐसी हैं जो अपनी बच्चों को टेक केयर करने के लिए अपनी जॉब उनको छोड़ना पड़ता है, क्योंकि उनको पता है कि जहाँ पे उनका जो वर्क स्टेशन है, जहाँ पे वो काम करती हैं, वहाँ पे बच्चों की टेक केयर करने के लिए सुविधाएँ नहीं हैं। तो ये बहुत बड़ी समस्या यहाँ पे है। दूसरी बड़ी समस्या यह है कि जो अनपेड केयर वर्क होता है, जैसे अभी हम लोगों ने बात किया, जो होम मेकर्स होती हैं, हाउस वाइफ्स होती हैं, माताएँ होती हैं, उसकी वजह से लेबर मार्केट के अंदर इनइक्वालिटी पैदा हो जाती है। तो औरतें और महिलाओं और औरतों के बीच में और पुरुषों के बीच में जो इनकम जो गैप होता है वो इंक्रीज़ होता चला जाता है। ये तो चीज़ें हो गई। अब यहाँ पे कुछ स्टेप्स की बात कर लेते हैं। डेफिनेटली इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत बढ़िया बढ़िया स्टेप यहाँ पे लिए हुए हैं। जैसे छब्बीस वीक, ट्वेंटी सिक्स वीक्स का मैटरनिटी लीव मिलता है, जो कि कई डेवलप्ड कंट्री से बहुत बढ़िया है। इवन इंडिया का जो मैटरनिटी लीव है वो 120 कंट्री से भी अच्छा है। यूरोपियन कंट्री में भी इतना ज़्यादा लीव नहीं दिया जाता जितना इंडिया में दिया जाता है। लेकिन वहीं पैटर्निटी लीव सिर्फ और सिर्फ नौ दिन का होता है। मतलब जो पुरुष होता है, जो मेल होता है, उसके घर में जब बच्चा पैदा होता है तो उसको सिर्फ नौ महीने, दो नौ दिन की छुट्टी मिलती है, जबकि महिलाओं को छब्बीस वीक्स की छुट्टी मिलती है। तो ये इसमें गैप जो है इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये थोड़ी सी समस्या यहाँ पे है।
उसके अलावा और इंडिया ने कई सारे स्टेप लिए हैं, जैसे sexual harassment of of work and work place prevention prohibition and the redressal act. ये एक्चुअली जो डोमेस्टिक वर्कर्स होती हैं उन पर भी लागू होता है, तो इसका मतलब उनको ज़्यादा लीगल प्रोटेक्शन दिया गया है, पहले ये नहीं हुआ करता था। कई सारे स्टेट्स के अंदर जैसे कर्नाटका, तमिलनाडु वगैरह के अंदर जो डोमेस्टिक वर्कर्स होती हैं, जैसे हमारे यहाँ पे जो साफ़ सफाई करने के लिए आती हैं या खाना बनाने के लिए, बर्तन धोने के लिए, उनका जो है, उनके जो वेज होती है, उनकी जो सैलरी होती है वो भी मिनिमम फिक्स कर दी गई है। तो कुछ ना कुछ स्टेप तो डेफिनेटली लिए गए हैं, दिक्कत उसमें नहीं है, ठीक है। लेकिन आगे हम लोग क्या कर सकते हैं, what is the way forward. पहली बात तो बजट एलोकेशन प्रॉपर तरीके से कीजिए। ऐसी बहुत सारी सर्विसेज जो अभी फॉर्मल उसका पार्ट नहीं है वर्कफोर्स का, उसका फॉर्मल वर्कफोर्स का पार्ट करिए, ये बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। जो केयर वर्कर्स होती हैं उनकी वर्किंग कंडीशन को आप इंप्रूव कर सकते हो। और I L O मतलब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पाँच आर की बात करती है, five R framework, recognition, reduction, redistribution of unpaid care, rewarding care workers and representation in the social dialogue. मतलब ये है कि अगर आप इनके लिए कोई पॉलिसी बना रहे हो तो कम से कम ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर हैं, आपको इनको भी कंसल्ट करने की ज़रूरत है, ठीक है। Care work should be viewed as a collective responsibility and the public good. तो ये इस तरह से आप अपने आंसर को डेफिनेटली एक बढ़िया सा कंक्लूजन प्रोवाइड करवा सकते हो। तो यहाँ पे जो है एक हम लोग क्वेश्चन लिख सकते हैं, क्वेश्चन लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं, what do you understand by care economy, discuss the issues regarding care workers in India, ठीक है, and write a way forward. वैसे इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर पूछा गया है तो बताना है, नहीं पूछा गया है तो वे फॉरवर्ड फिर भी आपको बताना होता है, ये अंडरस्टूड सी बात होती है, ठीक है। 150 वर्ड्स और 10 मार्क्स में लिख सकते हो। सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा दिमाग इसमें टफ लगाना नहीं है। जो चीज़ें हम लोगों ने ऊपर डिस्कस की हैं वही सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। सोल्यूशन भी आप बता सकते हो, सोल्यूशन एक इसमें अगर आपको डायमेंशन ऐड करनी है तो अभी आप कर सकते हो, बता सकते हो what are the steps taken by government and then way forward, ठीक है। ये एक्स्ट्रा डायमेंशन ऐड करनी है तो आप ये भी कर सकते हो, नहीं करनी है तो ऊपर ऊपर वाला आंसर जो है आप आसानी से लिख सकते हो। उसके अलावा दोस्तों भी हमारे पास कुछ Additional Articles भी हैं जो आपको पढ़ना है तो आप उसको पढ़ सकते हो। खास इंपॉर्टेंट नहीं लगे मुझे, बट ठीक ठाक सा है।
पढ़ सकते हो। तो इसी के साथ हम लोग आज ख़त्म करते हैं, लेकिन जो स्टूडेंट हमारे प्लेटफॉर्म पे नए आए हैं उनको बताता चलूँ कि हम लोगों ने अपना फाउंडेशन कोर्स भी लॉन्च किया है, ठीक है। थर्टीएथ ऑफ अप्रैल से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। किसी को जानकारी लेनी है तो व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो और नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है फॉर्म मिलेगा आपको, वो भर सकते हो, आप सारी जानकारी ले सकते हो। दिक्कत आपको किसी भी तरह की नहीं आएगी, आपको सारी टेस्ट सीरीज वगैरह यहाँ पे दिया जाएगा, इसके अंदर इंक्लूड होगा और हर छोटे आपको पर्सनल मेंटरिंग यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस वगैरह खूब अच्छे तरीके से करवाई जाएगी। तो जिसको भी लेना है आप उसको डेफिनेटली ले सकते हो। डिस्काउंट के बारे में अभी मैं श्योर नहीं हूँ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, आप डेफिनेटली व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो। अगर डिस्काउंट मिल रहा है तो अवेल कर सकते हो, लेकिन चांसेस अभी हैं कि डिस्काउंट शायद नहीं मिल रहा है। तो इसी के साथ दोस्तों आज का एनालिसिस हम लोग ख़त्म करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद।